नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं प्रधानमंत्री विद्या चैनल और NCERT OFFICIAL। ये जो वक्त है वो लैंग्वेज Sanskrit यानी Sanskrit का बहुत ही एक कमाल का एक बहुत खास नाटक का एक अंश हम आपके सामने लेकर आए हैं, जिसको हम टाइटल कह सकते हैं। चलिए आपको बता देता हूँ, प्राणेभ्यो अपि प्रिया सुहृत्। सुहृत् यानी मित्र, यानी कि प्राणों से प्यारा मित्र ऐसा कह सकते हैं। बाकी की जो चीज़ें समझने वाली वो अभी जो एक्सपर्ट हमारे साथ जुड़े हैं उनसे हम पूरा तफसील से समझने की कोशिश करेंगे। कॉल कर सकते हैं आप अगर आपके पास कोई प्रश्न है, अभी तक आपने कहीं पर उनको पहुंचाया नहीं है, हमसे पूछना चाह रहे हैं, जुड़ना चाह रहे हैं। देखिए अपने टेलीविजन स्क्रीन पर double eight double zero four four zero five five nine. आप मेल कर सकते हैं। क्लास टेन, चूँकि आज हम कक्षा दस की बात कर रहे हैं तो D T H dot class ten at the rate C I T dot N I C dot in, यहाँ पर आप अपने प्रश्नों को मेल भी कर सकते हैं। इस प्रोग्राम से जुड़ने के लिए PMeVIDYA का जो चैनल नंबर दस है उसको आप ट्यून इन कर सकते हैं और NCERT OFFICIAL YouTube channel पर भी इस प्रोग्राम की कवरेज जारी है। समय हो गया है अपने एक्सपर्ट को इनवाइट करने का। बहुत बहुत स्वागत है। स्टूडियो से हमारे साथ जुड़ रहे हैं डॉक्टर वेद प्रकाश मिश्रा जी, जो कि department of education and language NCERT से ही उनका वास्ता है। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी धन्यवाद।
प्राणों से प्रिय मित्र तो हमने बहुत सुने हैं, हम आपस में बात भी करते हैं, अपनी क्लासेस में होती रहती है कि फला फला जो हमारा मित्र है बहुत ही फास्ट फ्रेंड है, उस समय फास्ट फ्रेंड की बात होती थी।
जी जी।
यहाँ पर प्राणेभ्यो अपि प्रिय मतलब वही निकल रहा है नाटक का एक अंश।
हाँ हाँ, प्राण से भी अधिक प्रिय।
आपके जीवन में ऐसा कोई मित्र है अभी भी जो आपको प्राणों से प्रिय है?
बिल्कुल, बहुत सारे ऐसे मित्र हैं। वास्तव में अगर मित्रता शब्द ही देखें ना, आपने यहाँ पे देखा होगा जो सुहृद शब्द का प्रयोग है। सुहृद शब्द का अर्थ होता है शोभनम हृदयम यस्य स सुहृद, अर्थात सुंदर है हृदय जिसका।
राइट।
अब यहाँ आप ये कह सकते हैं कि सुंदर हृदय वाला तो मित्र के अतिरिक्त और लोग भी हो सकते हैं, माता पिता, हमारे भाई बंधु, बहन, परिवार के सभी लोग सुहृद होते हैं।
हम्म। जी।
लेकिन यहाँ पे सुहृद शब्द मित्रता के अर्थ में रूढ़ है, मित्र के अर्थ में रूढ़ है।
जी जी।
और जो दुर्हृद है वो कभी मित्र नहीं हो सकता, अर्थात जिसका हृदय सुंदर नहीं है हमारे प्रति, हाँ मन साफ नहीं है कह सकते हैं, भाव अच्छे नहीं हैं, वो हमारा मित्र हो नहीं सकता।
मन साफ नहीं है कहते हैं। जी।
उसके लिए कभी सुहृद या मित्र का प्रयोग नहीं हो सकता। वास्तव में Sanskrit भाषा में अगर आप देखेंगे तो जो भी शब्द हैं वो अपने व्युत्पत्ति के लभ्य अर्थ के साथ में हैं, अर्थात उनकी व्युत्पत्ति की जाती है। जैसे आप सुहृद का अर्थ पूछा आपने क्या होगा, तो शोभनम हृदयम यस्य हमने कह दिया। अगर आप दोस्त का अर्थ कहें, फ्रेंड का अर्थ कहें तो इस प्रकार नहीं निकलेगा।
हम्म हम्म जी।
Sanskrit के अतिरिक्त अन्य भाषाओं में इस तरह व्युत्पत्ति लभ्य अर्थ आने वाली या प्रकृति प्रत्यय के विवेचन के साथ में शब्दों की विवेचना करने का सामर्थ्य अन्य भाषाओं में अनुपलब्ध सा होता है।
हम्म हम्म।
आप बहुत करेंगे तो सु का अर्थ सु, सुंदर शोभन किया, हृत का हृदय किया, और हृत माने हृदय होता है।
हम्म जी।
और फ्रेंड में क्या करेंगे, फ्राई then and, नहीं तो ये अनर्थ हो जाएगा।
हम्म। <laughs>
दोस्त, दो अस्तः माने दो हैं, तो भी वह सार्थक अर्थ उस प्रकार से नहीं आएगा।
जी। हम्म जी।
तो ये भाषा की विशेषता होती है।
जी जी।
संस्कृत भाषा में यह व्युत्पत्ति लभ्य अर्थ पाने की बहुत बड़ी विशेषता, इसके लिए पूरा एक शास्त्र है, निरुक्त शास्त्र है और व्याकरण शास्त्र है जो शब्दों के अपने विशिष्ट अर्थों को द्योतित करता रहता है। मित्र सुहृद, इसके बारे में बहुत जगह हमने पढ़ा है, छात्र पढ़ते हैं बचपन में, हिंदी में पढ़ते हैं, संस्कृत भाषा में एक बहुत अच्छा श्लोक है, मित्र होता कौन है। हम सबको नहीं कह सकते कि वो मित्र है या ऐसे है। पापात निवारयति योजयते हिताय गुह्यम निगूहति गुणान प्रकटीकरोति। पापात निवारयति, पाप से दूर करता है, अर्थात हमारी जो बुराइयां हैं, जो हमारे दोष हैं, उनसे वह बचाता है। योजयते हिताय, और अच्छे कार्यों में, हितकारी कार्यों में वह योजित करता है, प्रेरित करता रहता है। गुह्यम निगूहति, गुणान प्रकटी, जो गोपनीय हैं उन चीजों को वह गोप्य रखता है। ऐसा नहीं कि जो दोषकारी चीजें हैं उन्हें दूर करने के बजाय समाज में फैलाना। मित्र होते हैं वह दोष को दिखाते हैं अलग से कि ये इस चीज को सुधार करना चाहिए और अच्छा बना देते हैं दोस्त। तो मित्र जो है वह गुह्यम निगूहति, जो गुह्य है वह निगूहित करता है, छुपाता है। गुणान प्रकटीकरोति, और समाज के समक्ष गुणों को प्रकट करता है।
प्रकट करता है जी।
इसी बात को तुलसीदास जी रामचरितमानस में बड़े अच्छे शब्दों में लिखते हैं, कुपथि निवार सुपंथ चलावा, गुण प्रगटहि अवगुण ही दुरावा। अर्थात कुपथ निवार, जो कुपंथ है, गलत मार्ग है, उससे निकाल करके सुपंथ चलावा, अच्छे मार्ग पर वह ले जाता है, प्रेरित करता है। गुण प्रगट ही अवगुण ही दुरावा, और गुणों को प्रकट करता है तथा जो अवगुण हैं उन अवगुणों को वह दूर करने का, शनैः शनैः हटाने का प्रयास करता है। इस प्रकार से एक सच्चा मित्र जो होता है वह व्यक्ति को समाज में स्थापित करने का कार्य करता है, उसके यश कीर्ति के वर्धन करने का कार्य करता है, उसे पीछे कभी नहीं जाने देता। इसलिए एक और बहुत महत्वपूर्ण है, जीवन के महत्वपूर्ण अंग में मित्र का स्थान है। तुलसीदास जी ने रामचरितमानस में कहा, धीरज धर्म मित्र अरुनारी, आपत काल परखिए चारी। धीरज है अर्थात धैर्य, मित्र, नारी, धर्म, इनकी जो परीक्षा है वो आपत्ति के समय होती है। जब हम कष्ट में होते हैं उस समय ये अपनी कसौटी पे कसे जाते हैं और हम ये सहज समझ पाते हैं कि कौन हमारे लिए कितना हितकारी है, कौन हमारा कितना उत्थान या पतन करने वाला होगा। अस्तु, ये तो हम सुहृद की व्याख्या में चले गए थे, अभी सुहृद की चर्चा करने लगे। यहाँ पे प्राणेभ्योऽपि प्रियः सुहृद, यह जो शीर्षक आज सामने उपस्थित है, इसका अर्थ यही है कि जो सुहृद है वह प्राणेभ्यः अपि प्रियः, प्राणों से भी प्रिय होता है। एक घटना के माध्यम से यहाँ पे दर्शाया गया है। एक बहुत बड़े कवि हुए हैं विशाख दत्त, मुद्रा राक्षसम इस ग्रंथ के लेखक हैं, और उन्होंने इसमें ऐतिहासिक घटना का वर्णन किया है।
हम्म, हम्म। मुद्रा राक्षस के लेखक हैं जी।
मुद्रा राक्षसम बहुत ही अच्छा ग्रंथ, पठनीय ग्रंथ है, उसमें राजनीति की विवेचना है, कूटनीति की विवेचना है। चाणक्य कालीन जो भारत था, किस प्रकार से चाणक्य अपनी कूटनीतियों के बल पर नंदवंश का पतन करता है, नंदवंश को समाप्त करके, और एक सामान्य से राजकुमार या बालक को राजकुमार बनाता है और फिर राजा बनाता है, भारतवर्ष का एक चक्रवर्ती सम्राट बनाता है चंद्रगुप्त मौर्य को। उन नीतियों की वहां विवेचना की गई है, राष्ट्र की संप्रभुता की विवेचना की गई है। दस अंकों में यह लिखित नाटक है, बहुत ही मनोहर है, हमें सबको पढ़ना चाहिए। उसी के प्रथम अंक से यह जो अभी पढ़ने जा रहे हैं हम, यह नाट्यांश लिया गया है, संपादित अंश है। तो इसको हम देखेंगे कि मुद्रा राक्षसम में किस प्रकार से चाणक्य का जब साम्राज्य वहां चंद्रगुप्त प्रारंभ करते हैं, चाणक्य द्वारा निर्देशित होता है, तो जो नंदवंश का मंत्री था अमात्य, वो राक्षस था, उसका नाम ही राक्षस था। जैसे चंद चाणक्य का नाम विष्णुगुप्त, चाणक्य या कौटिल्य के नाम से हम जानते हैं, वैसे ही उनका जो अमात्य था, मंत्री था, उसका नाम राक्षस था। वह भी बहुत ही नीतिज्ञ था, वह भी कुशल नेतृत्व करने वाला व्यक्ति था। तो राज्य छोड़ के वो भाग जाता है, लेकिन पूरे परिवार के साथ तो नहीं भाग सकता। तो क्या होता था उस समय, जब पराजित पराजित हो जाते थे राजा लोग या उनके मंत्री या और सैनिक लोग, तो अपने परिवार को गांव के किसी घर में छुपा करके और वो भाग जाया करते थे कि हम पुनः उसी दल बल के साथ नई योजना के साथ आएंगे और हो सकता है हम अपनी संप्रभुता स्थापित कर लें, अपना राज्य पुनः प्राप्त कर लें। ऐसी नीतियों के लिए वो राज्य छोड़ के भागते थे, किसी दूसरे राजा की सहायता लेते थे या अपनी गुटबंदी कुछ किया करते रहे होंगे। तो यहाँ पर जब अमात्य चले जाते हैं वहां से, अमात्य राक्षस निकल जाते हैं, तो उनके परिवार के जो लोग थे उनके एक मित्र हैं चंदन दास।
समाज के बहुत धनी सेठ थे उस समय के, चंदन दास के पास छोड़ कर जाते हैं। किसी प्रकार से गुप्तचरों के द्वारा सूचना मिल जाती है चाणक्य को कि अमात्य राक्षस का परिवार उनके घर में शरण लिए हुए है। तो उसे चंदन दास को बुला करके और वह पूछना प्रारंभ करते हैं, लेकिन चंदन दास वहां पर सच्ची मित्रता का परिचय देता है और वह कहता है कि आप हमें मार सकते हैं, हमारे प्राण ले सकते हैं, लेकिन हम अपने मित्र के साथ कभी धोखा नहीं देंगे। और इसी प्रशंसा को सुन करके चाणक्य चंदन दास को छोड़ देते हैं कि समाज में ऐसे लोगों की महती आवश्यकता है, समाज में ऐसे सच्चे लोगों को जरूर रहना चाहिए, उन्हें दंड नहीं दिया जाना चाहिए। इसी कथानक को हम अब पढ़ेंगे आज कि किस प्रकार से इसे कहा गया है हमारे इस पाठ्य पुस्तक में। प्राणेभ्योऽपि प्रियः सुहृत् चाणक्यः, अर्थात चाणक्य कहते हैं, वत्स यह एक संबोधन है, मणिकार श्रेष्ठिनम चंदन दासम इदानीम द्रष्टुम इच्छामि, अर्थात हे वत्स, अपने शिष्य को वत्स कह रहे हैं कि मणिकार श्रेष्ठिनम, मणिकार के समान आप और शब्द देख सकते हैं जैसे स्वर्णकार, लौहकार, है ना। तो मणिकार अर्थात मणि रत्नकार, मणि को बनाने वाले।
जी। बनाने वाले जी।
तो श्रेष्ठिनम, श्रेष्ठी, श्रेष्ठी कहा जाता है जो श्रेष्ठ लोग होते थे, वणिक।
हम्म हम्म।
तो मणिकारम श्रेष्ठिनम, जो रत्न को बनाने वाले हैं, ऐसे श्रेष्ठी चंदनदास, व्यापारी चंदन दास उनका नाम है, उनको मैं देखना चाहता हूँ। द्रष्टुम इच्छामि अर्थात देखना, देखने की हमारी इच्छा है, देखना चाहता हूँ।
देखने की इच्छा है। जी ठीक है।
चाणक्य के जो शिष्य हैं वो कहते हैं तथेति, उनकी आज्ञा मान लेते हैं और निकल जाते हैं। निष्क्रम्य, निकल करके चंदन दासेन सह प्रविश्य, चंदन दास को ले आते हैं, उनके साथ प्रवेश करते हैं। ये ध्यान रखना है कि एक नाटक है, यहाँ पे दो तीन चार पात्र हैं, उन पात्रों के द्वारा अभिनय किया जाएगा तो मंच पर जब यह अभिनय होगा तो बहुत ही अच्छा होगा।
ठीक है। बहुत अच्छा होगा जी।
अभी तो हम पाठ्य के अंश में अर्थ को समझने के लिए यहाँ पढ़ रहे हैं। तो निष्क्रम में निकल जाते हैं और चंदन दास के साथ प्रवेश करते हैं। इतः इतः श्रेष्ठिन, इधर इधर से आइए, उनको लेकर के आते हैं। उभौ परिक्रामतः, दोनों ही चलते हैं, दोनों तरफ से मंच पर हैं तो इधर उधर घूमते हुए। शिष्य उपसृत्य, उपसृत्य अर्थात समीप जाकर के चाणक्य से कहते हैं उपाध्याय, यह संबोधन है। अयम श्रेष्ठी चंदन दासः, ये चंदन दास नाम के श्रेष्ठी हैं। आप आजकल समाज में एक सेठ शब्द सुन रहे होंगे, सेठ या सेठी, तो श्रेष्ठी शब्द से ही अपभ्रंश ये व्यवहार हो रहा है। इसका शुद्ध शब्द जब देखेंगे तो श्रेष्ठी है, अर्थात श्रेष्ठ, समाज में जो श्रेष्ठ होता था वह श्रेष्ठी कहा जाता था, और वह श्रेष्ठी धीरे धीरे श्रेष्ठ शब्द में आ गया और फिर सेठ में आ गया, सेठ जी कहने लगे, सेठ जी अर्थात श्रेष्ठ जी, ऐसा होना चाहिए। आगे हम पढ़ते हैं इसको। चंदन दास जयतु आर्य, उनसे कहते हैं कि हे आर्य, आपकी जय हो।
जय हो।
पुनः चाणक्य कहते हैं श्रेष्ठिन स्वगतम ते, स्वागतम ते, अर्थात हे श्रेष्ठी आपका स्वागत है। अपि प्रचीयन्ते संव्यवहाराणां वृद्धि लाभाः, क्या आपका संव्यवहार तथा व्यापार, इस व्यापार का वृद्धि और लाभ दो की चर्चा कर रहे हैं कि क्या आपकी वृद्धि हो रही है और लाभ हो रहा, व्यापार बढ़ रहा है और लाभ दोनों ही होना चाहिए। व्यापार अगर रुक गया, केवल लाभ है, तो एक सीमित क्षेत्र में रह जाएंगे, लेकिन अगर वृद्धि के साथ में कई शाखाएं, ब्रांचेस बढ़ती जा रही हैं और लाभ के साथ बढ़ रही हैं, तो फिर व्यापार उन्नतिकारक होगा। इससे यह दृष्टिगोचर होता है कि प्रचीयन्ते अर्थात बढ़ रहा है, क्या आपका व्यवहार जो व्यापार है वह वृद्धि के साथ में बढ़ रहा है या नहीं। चंदन दास आत्मगतम अपने मन में सोचते हैं, क्या सोचते हैं? अत्यादरः शंकनीयः, कोई बड़ा व्यक्ति आपको बुलाए और ज्यादा ही सम्मान करने लगे तो वहां पे शंका हो जाती है कि जरूर कोई बात है। कोई बड़ा मंत्री यदि किसी धनिक सेठ को बुला लेता है और उसकी प्रशंसा करना शुरू कर दे तो फिर वहां समझना चाहिए कि बोश का लगता है कुछ बड़ा कार्य है <laughs> या कुछ गड़बड़ हो गया है। तो ऐसा अत्यादर शंकनीय, बहुत ज़्यादा आदर जहां प्राप्त होता है वह शंका का कारण हो जाता है, ऐसा मन में सोचते हैं चंदन दास। प्रकाशम पुनः उसको उच्चारण करते हुए, व्यक्त करते हुए बोलते हैं, अथ किम आर्यस्य प्रसादेन अखंडिता में वाणिज्या, आर्य के प्रसाद से अर्थात श्रेष्ठ के लिए आर्य शब्द का भी प्रयोग होता था, आर्य यहाँ चाणक्य के लिए प्रयोग किया गया है कि आर्य के प्रसाद से अखंडिता में वाणिज्य, हमारा जो व्यापार है, वाणिज्य अर्थात व्यापार हमारा अखंडित है, निर्बाध रूप से चल रहा है आपके आशीर्वाद से। चाणक्य कहते हैं भो श्रेष्ठिन प्रीताभ्यः प्रकृतिभ्यः प्रतिप्रियम इच्छन्ति राजानः, अर्थात प्री प्रसन्न जो प्रकृतिभ्य है, यहाँ प्रकृति जनों के लिए प्रयोग किया गया है कि अगर समाज में रहने वाले लोग प्रसन्न रहते हैं, समस्या से नहीं हैं, निरोगी हैं, ज़्यादा टैक्स दे करके परेशान नहीं हैं, तो प्रतिप्रियम इच्छन्ति राजानः, जो राजा लोग होते हैं उनसे उसके बदले में कुछ चाहते हैं। राजा लोग ये चाहते हैं कि हम अगर प्रजा को सब कुछ दे रहे हैं तो प्रजा से भी हमको कुछ मिले, चाहे वो टैक्स के रूप में हो या उपकार के रूप में हो या सेवा के रूप में हो, वह राज्य को भी कुछ दें। ये बात चाणक्य चंदन दास को कह रहे हैं। पुनः चंदन दास कहते हैं आज्ञापयतु आर्य किम कियत् च अस्मज्जनात् इष्यते, अर्थात हे आचार्य, हे आर्य, आप आज्ञा कीजिए, किम अर्थात क्या, कियत अर्थात कितना, कितना और क्या मुझसे आप चाहते हैं। अगर किसी व्यापारी को बुला करके राज्य का कोई अधिकारी इस प्रकार से कहेगा कि आपको कुछ समाज के लिए करना चाहिए, डोनेशन देना चाहिए, ऐसा कुछ, तो स्वाभाविक है वो यही कहेगा कि क्या चाहते हैं आप, अपनी बात स्पष्ट रूप से कहिए। तो चाणक्य कहते हैं, भो श्रेष्ठिन चंद्रगुप्त राज्यमिदम न नंद राज्यम, यह नंद का राज्य नहीं है अपितु चंद्रगुप्त का राज्य है। नंदस्यैव अर्थ संबंधः प्रीतिम उत्पादयति, आपका जो अर्थ का संबंध था, आपका जो डोनेशन था, वह तो केवल नंदवंश के लिए था, हम लोगों के लिए आप क्या कर रहे हैं? केवल उन्हीं के प्रति आपकी प्रीति थी क्या? चंद्रगुप्त से तो भवताम अपरिक्लेश, चंद्रगुप्त के लिए आप कुछ करते नहीं हैं, उनसे आप अलग रहते हैं, या उनसे कोई क्लेश नहीं है, कोई आपको भय तो है नहीं, कोई कष्ट तो है नहीं, और जब आपको कुछ लेना देना ही नहीं है तो आप क्या मतलब रखेंगे? अर्थात चंद्रगुप्त के राज्य से भी आपको मतलब रखना चाहिए। पुनः चंदन दास कहते हैं शहर संप्रसन्न होकर के कि आर्य अनुगृहीतोष्मि, मैं अनुगृहीत हुआ, आपने हमको इस योग्य समझा, इसके लिए हमें खुशी है। भोश्रेष्ठिन स च अपरिक्लेशः कथम आविर्भवति इति ननु भवता प्रष्टव्याः स्मः। अर्थात हे श्रेष्ठिन, यह जो अपरिक्लेश है कथम आविर्भवति, हमको क्लेश ना हो, हमारा क्लेश दूर रहे, हमको दुख ना हो, ऐसे दुख का जो अभाव है कैसे उत्पन्न होता है, शायद यह आप पूछना चाहते हैं। तो ठीक है, हमें कोई कष्ट ना हो, इसके लिए कुछ अगर देना लेना होगा तो हम वह कर सकते हैं अपने आप को बचाने के लिए।
जी। हम्म हम्म।
चंदन दास कहते हैं आज्ञापयतु आर्यः, आप आज्ञा कीजिए हमें क्या करना है।
हम्म हम्म।
चाणक्य कहते हैं राजनी अविरुद्ध वृत्तिर्भव, राजा के प्रति विरोध स्वभाव वाला तुम मत बनो। राजा के प्रति कभी विरोध नहीं करना चाहिए, राजा के अनुकूल कार्य करना चाहिए, तुम भी राजा के अनुकूल हो जाओ।
नहीं करना चाहिए जी।
चंदन दास कहते हैं आर्य कह पुनः अधन्य, वह कौन सा अधन्य व्यक्ति होगा, अधन्य अर्थात दुर्भाग्यशाली व्यक्ति होगा, जो राज्ञः विरुद्ध इति आर्येण अवगम्यते, जो जिसको आप राजा के विरुद्ध समझ रहे हैं, जो राजा के विरुद्ध है, ऐसा किस कौन है जिसे आप समझ रहे हैं, आपके द्वारा समझा जा रहा है कि वह राजा के विरुद्ध है। तो चाणक्य कहते हैं भवान एव तावत प्रथमम, पहले तो आप ही हैं जो राजा के विरुद्ध कार्य कर रहे हैं। चंदन दासः कर्णौ पिधाय, कर्णौ अर्थात दोनों कानों को, पिधाय अर्थात बंद करके कहते हैं शांतम पापम, शांतम पापम, ओहो ये तो बड़ा कष्ट का विषय है, पाप शांत हो हमारा। कीदृशः तृणा तृणानाम अग्निना सह विरोधः, क्या जो तृण है वो अग्नि के साथ कभी विरोध कर सकता है? अग्नि से लड़ने के लिए अगर घास का तिनका जाएगा तो वो जल के भस्म हो जाएगा, इसलिए अग्नि के साथ कभी तृण।
निश्चित रूप से।
अब यहाँ पे चंदन दास की चातुर्यता दिखाई पड़ती है कि चंदन दास अपने को तृण और राजा को अग्नि बता रहे हैं।
पुनः चाणक्य कहते हैं, अयम ईदृशो विरोधः यत् त्वम अद्यापि राजा पथ्यकारिणो अमात्य राक्षसस्य गृहजनम स्वगृहे रक्षसे। अर्थात यह एक विरोध है कि तुम आज भी राजा पथ्य का, राजा अपथ्यकारिण, राजा के लिए जो अहितकारी है, ऐसा अमात्य राक्षस जो मंत्री था, अमात्य अर्थात मंत्री, उसके गृहजन घर के लोगों को अपने घर में रक्षा के लिए रखे हुए हो, उनकी रक्षा कर रहे हो। चंदन दास कहते हैं, आर्य अलीकमेतत्, अलीक अर्थात झूठा है ये, आप जो कह रहे हैं ये झूठा है। केनापि अनार्येण आर्याय निवेदितम, किसी झूठे व्यक्ति ने आपको ये सूचना दी है। चाणक्य पुनः कहते हैं, भो श्रेष्ठिन, अरे श्रेष्ठी, अलम आशंकया, तुम आशंक आशंका की बात नहीं है, तुम ऐसी आशंका मत करो कि मुझे कोई सूचना दिया है। भीताः पूर्व राजपुरुषाः, पहले से भी ऐसा होता रहा है कि जो भयभीत पहले के लोग होते थे, सैनिक लोग होते थे, वो गांव पौराणाम अनिच्छताम अपि, जो गांव के लोग होते थे उनकी इच्छा के विरुद्ध भी उनके घर में छुपे रहते थे और उन छुपा करके अपने घर वालों को छुपा करके देशांतरम ब्रजंती, दूसरे गांव दूसरे देश को चले जाया करते थे।
जाते हैं।
कोई नई बात नहीं है। ततस्तत् प्रच्छादनम दोषम उत्पादयति, लेकिन वह जो छुपाना है वह दोष देता है, वह घर के लोगों को कष्टकारी हो जाता है। एवं नु इदम, हाँ ऐसा तो है। तस्मिन समय आसीत अस्मद् गृहे अमात्य राक्षसस्य गृहजनः इति, अर्थात उस समय तो हमारे घर में जब आपका राज्य आया उस समय हमारे घर में अमात्य राक्षस के घर के लोग थे, लेकिन अभी नहीं हैं, ऐसा ये कह देते हैं। तो चाणक्य कहते हैं पूर्वम अनृतम, पहले तो तुमने कहा था कि झूठा किसी ने आपको सूचना दिया है, अथवा इदानीम आसीत, अभी तुम कह रहे हो कि हाँ हमारे पास थे। इति परस्पर विरुद्धे वचने, दोनों ही विरुद्ध वचन हैं। पहले तुमने कहा किसी मिथ्यावादी ने आपको कहा, अभी आप कह रहे हैं कि हाँ हमारे घर थे, तो पहले वाली बात सही थी या अभी वाली बात सही है, ऐसे करके चाणक्य उसकी बात को पकड़ लेते हैं। तब चंदन दास कहता है, आर्य तस्मिन समय आसीत अस्मद् गृहे अमात्य राक्षसस्य गृहजनः, उस समय हमारे घर में अमात्य राक्षस के घर के लोग थे। अथ इदानीम को अगतः, चाणक्य कहते हैं तो फिर अब कहाँ चले गए, उस समय थे तो अब कहाँ गए। चंदन दास कहते हैं न जानामि, मैं नहीं जानता। चाणक्य कहते हैं कथम न ज्ञायते नाम, ऐसे कैसे नहीं जानते हो, तुम्हें तो पता ही होगा अगर उनकी रक्षा तुम किए हो तो। तो भो श्रेष्ठिन शिरसि भयम अति दूरम तत्प्रतिकारः, तुम्हारे सिर पर भय बैठा है, एक राज्य का, बड़े राज्य का मंत्री इस प्रकार से बात कर रहा है तो निश्चित है उसे भय होगा। तो वही डरा रहे हैं कि तुम्हारे सिर पर भय बैठा हुआ है। अति दूरम तत्प्रतिकारः, उसका जो प्रतिकार है, भय को दूर करने का विकल्प है, वह दूर है, तुम्हें कोई बचा नहीं सकता हमसे, हमसे मिथ्या मत बोलो, ऐसा कहना चाहते हैं। तब चंदन दास स्पष्ट कहता है कि आर्य किम में भयम दर्शयसि, क्या तुम मुझे डराना चाहते हो? संतम अपि गेहे अमात्य राक्षसस्य गृहजनम न समर्पयामि। अगर संतम अर्थात रहते हुए भी अमात्य राक्षस के घर के लोग अगर हमारे घर में रह भी रहे हैं तो भी न समर्पयामि, मैं आपको समर्पित नहीं करूंगा। किम पुनः असंतम, किम पुनरसंतम, और अगर नहीं रह रहे हैं उसकी तो बात ही क्या है। तब चाणक्य मन में कहते हैं कि स्वगतम अर्थात अपने मन में कहना, साधु चंदन दास साधु, अरे चंदन दास ये तो बड़ा अच्छा व्यक्ति है जो अपने मित्र मैत्री को निभाने के लिए मृत्यु से भी नहीं भय खा रहा है और हमसे इस प्रकार से निडर होके बात कर रहा है।
क्या बात है।
इसी को पुनः चाणक्य कहते हैं, सुलभेष्वर्थ लाभेषु पर संवेदने जने, दूसरे को समर्पित कर देने से अगर अर्थ का लाभ हो रहा है, पहले ऐसे होता था ना, बंदी बना लिए, और आज भी होता है कि दस लाख का इनाम है, इसको अगर पकड़ कर लाए, लाया गया तो पुलिस इनाम देती है।
हम्म, हम्म,
तो इस प्रकार से अगर किसी को समर्पित कर देने से अर्थ का लाभ हो रहा है, वो सुलभ होता है, सामान्यतः बिना किसी आयास के हो जाता है।
जी।
लेकिन इतना होने के बाद भी का इदम दुष्कर्म कुर्यात इदानीम शिविना बिना, अर्थात एक पुराणों में आख्यान आता है, शिवी की कहानी है कि उन्होंने एक कबूतर की रक्षा करने के लिए अपने शरीर के मांस के टुकड़े को भी दे दिया था।
हम्म।
तो मांस के टुकड़ों को थोड़ा-थोड़ा काट करके और बाज को दिया था, एक पौराणिक आख्यान है। फिर बाद में वो बाज और कबूतर जो दोनों ही थे वो अग्नि और इंद्र के रूप में आए हुए थे। तो शिवी ने कबूतर की रक्षा करने के लिए अपने शरीर को ही अर्पित कर दिया था कि तुम मेरे शरीर के मांस के टुकड़े को खा लो, हमारे शरीर को पूरा खा लो, लेकिन ये कबूतर हमारी शरण में आया है इसलिए इसे छोड़ दो। ऐसा राजा शिवी का एक कथानक, ऐसी एक कथा हमें सुनने को मिलती है। तो चंदन दास के लिए यहाँ पे चाणक्य कहते हैं कि शिवी के अतिरिक्त दूसरा और कौन होगा चंदन दास, जो अपने मित्र की रक्षा करने के लिए या शरणागत में आए हुए व्यक्ति की रक्षा करने के लिए अपने आप को मृत्यु के दरवाजे तक पहुंचा देता है। इस प्रकार से अपने प्राणों की चिंता न करते हुए चंदन दास ने अमात्य राक्षस के गृहजनों की रक्षा की और चाणक्य के मन में वह उच्च स्थान पा सका। पुनः वह इस कथानक को यहीं पर समाप्त किया जाता है यहाँ पर, और वह छोड़ दिया जाता है।
क्या बात है, बिल्कुल सही समय पर इस कथानक को समाप्त किया गया। भक्त वत्सलता का, वत्सलता का एक जो पुट है ना, वो हम सुनते थे जब भगवान राम के ज़माने की बात थी, वहाँ से लेके यहाँ तक जो एक पौराणिक आख्यान अभी आपने जिक्र छेड़ा, उसके बाद ये जो कहानी हमने सुनी, ये जो कथानक था, कहीं ना कहीं वहाँ पर भी मिलता जुलता है।
जी।
दूसरी एक चीज़ ये भी कि अगर आप सही हैं, सत्य पर हैं, तो फिर फ़र्क नहीं पड़ता कि सामने वाला राजा है, कौन है, बहुत बड़ा प्रशासनिक अधिकारी है, जो भी है। खैर करंट उस सिचुएशन से उसको हम नहीं जुड़ेंगे, लेकिन यस एक बात तो यही है ना कि अगर आप सही है, कोई पाप आपने नहीं किया है तो आप अपनी बात को मुखर होके ठीक तरीके से कह सकते हैं, बिल्कुल निडर होके कह सकते हैं।
हाँ, निडर होके रह सकते हैं।
बहुत बहुत तो शुक्रिया वेद प्रकाश जी। इसको रोकना तो खैर मैं नहीं चाह रहा था, समय की बाध्यता है, मजबूरी है कि इस सेशन को हमें यहीं समाप्त करना होगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
फिर होगी मुलाकात एक नए सेशन के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया, आप स्टूडियो से आके आपने इतनी अच्छी कहानी हमारे दर्शकों को ये सुनाई।
जी जी, धन्यवाद सर।
अगला सेशन जो है वो है मैथमेटिक्स से संबंधित, जहां पर आप पढ़ेंगे हेरॉन्स फार्मूला, जिसका तीसरा भाग छोटे से ब्रेक के बाद। बने रहिए मेरे साथ।